नमस्कार, Nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
कुसुमाकर ग्रुप की डायरेक्टर सीए पल्लवी कुसुमाकर जैन ने कहा कि इस महामारी में भारतीय अर्थव्यवस्था के सामने आने वाली चुनौतियों को ध्यान में रखते हुए वित्त मंत्रालय ने एक अच्छा संतुलन कायम किया है। ऑटोमोबाइल उद्योग के संबंध में भारत सरकार चार्जिंग स्टेशनों के बजाय इलेक्ट्रिक कारों के लिए बैटरी स्वैपिंग पर विचार कर रहा है, क्योंकि अपने प्रदूषित और भीड़भाड़ वाले शहरों में स्वच्छ परिवहन को अपनाने का प्रयास करता है। इस बजट में स्वास्थ्य सेवा उद्योग के लिए कुछ भी प्रशंसनीय नहीं था। टीयर टू थ्री शहरों को निदान केंद्रों, वेंटिलेटर, आईसीयू, क्रिटिकल केयर सुविधा और ऑक्सीजन संयंत्रों से प्राथमिकता के आधार पर लैस करने की आवश्यकता है, लेकिन इस बारे में वित्त मंत्री ने कोई बयान नहीं दिया। तत्कालीन पूर्व अध्यक्ष आईसीएआई Nagpur सीए किरीट एन कल्याणी ने कहा कि बजट 2022 अधिक पारदर्शिता सुनिश्चित करता है। अनुमान यथार्थवादी प्रतीत होते हैं और इस बजट को एक ईमानदार बजट कहा जा सकता है, क्योंकि बजट में कोई अनुचित प्रोत्साहन नहीं दिया जा रहा है। 2022 में होने वाली 5G spectrum की नीलामी, ग्रामीण क्षेत्रों में ऑप्टिकल फाइबर कनेक्शन स्थापित करना, किफायती आवास, कृषि, डिजिटल मुद्रा आदि प्रशंसनीय कदम है, कल्याणी ने कहा। महाराष्ट्र मेडिकल काउंसिल के उपाध्यक्ष डॉक्टर विंकी रुघवानी ने कहा कि महामारी ने सभी उम्र में मानसिक स्वास्थ्य समस्या को बढ़ा दिया है। इस बजट में वित्त मंत्री द्वारा भारत में एक राष्ट्रीय टेलीमेंटल स्वास्थ्य कार्यक्रम स्थापित करने की घोषणा एक स्वागत योग्य कदम है। राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य परिस्थितिकी तंत्र के लिए खुले मंच को रोल आउट करने का निर्णय लेकर सरकार ने बहुत अच्छा कदम उठाया है, रुघवानी ने सराहना करते हुए कहा। भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय परिषद के सदस्य सुभाष कोटेचा ने कहा कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बजट में देश विकास एवं किसानों के उत्थान का बहुत ज्यादा ध्यान रखा है। ग्रामीण अर्थव्यवस्था मजबूत करने का प्रयास भी बजट में बहुत ही अच्छे तरीके से किया गया है। पच्चीस हजार किलोमीटर के नेशनल हाईवे, वंदे मातरम ट्रेन और 80 लाख मकान बनाने जैसे तमाम प्रावधानों के कारण बड़े पैमाने में रोजगार उपलब्ध होगा एवं व्यापार भी बढ़ेगा, कोटेचा ने बजट के विभिन्न पहलुओं पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा। एनवीसीसी की डायरेक्ट टैक्स समिति के संयोजक संदीप जोतवानी ने कहा कि ये बजट कई क्षेत्रों को संतुलित करता प्रतीत होता है, चाहे वह रक्षा, कृषि, बुनियादी ढांचा हो या धन का सटीक आवंटन। सरकार स्टार्टअप्स को अच्छा बढ़ावा दे रही है, जो आज के जमाने में एक स्वागत योग्य कदम है। अगर ये योजना अच्छी तरह से लागू की जाए तो ये रोजगार सृजन के लिए एक बहुत ही बड़ा वरदान साबित होगा। कोविड नाइन्टीन महामारी को देखते हुए करदाताओं के साथ साथ छोटे और मझोले कारोबारियों को भी काफी उम्मीदें थी, लेकिन उन्होंने कोई राहत न मिलना वास्तव में इस वर्ग के नागरिकों के लिए अत्यंत निराशाजनक है। देश के तमाम छोटे और मझोले कारोबार एक कठिन दौर से गुजर रहे हैं, अतः इस क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए कठिन दौर और प्रयास बहुत जरूरी थे। इस बजट में इस वर्ग के लिए कोई निर्णय नहीं लिया गया है, जो कि निराशाजनक है।
सीए राधेश्याम तिवारी ने कहा कि केंद्रीय बजट में बड़ी मात्रा में सपनों के वादे हैं, लेकिन हकीकत में आम जनता के लिए कुछ भी नहीं है। बजट को चुनाव पर नजर रखते हुए पेश किया गया है। इस तरह केवल सपने देखने से नागरिकों को हकीकत में कुछ नहीं हासिल होगा। हालांकि रक्षा क्षेत्र, किसानों और बुनियादी ढांचे के विकास के लिए कुछ अच्छे कदम जरूर उठाए गए हैं। वहीं दूसरी ओर आय छूट की सीमा नहीं बढ़ाई गई है, वेतन भोगियों के लिए कोई लाभ नहीं है। पिछले दो वर्षों से कई छोटे-छोटे उद्योग जीवित रहने के लिए तरस रहे हैं, लेकिन बजट में उन्हें बढ़ावा देने के लिए कोई उपाय या योजना नहीं बताई गई है। क्रिप्टो करेंसी पर लगाया गया टैक्स एक जरूरी, सराहनीय और स्वागत योग्य कदम है, तिवारी ने बजट के विभिन्न पहलुओं पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा। स्पेसवुड फर्नीचर्स प्राइवेट लिमिटेड के संस्थापक डायरेक्टर किरीट जोशी ने कहा कि मोदी सरकार के दीर्घकालिक दृष्टिकोण को देखते हुए बजट बहुत भविष्यवादी है। जलवायु परिवर्तन से लड़ने के लिए भारत की प्रतिबद्धता, ईवी को बढ़ावा देना, कोयले के गैसीकरण और पीएलआई योजना में सौर मॉड्यूल निर्माण सहित बजट में कई महत्वपूर्ण और सराहनीय निर्णय लिए गए हैं। पीएलआई योजना में चौदह क्षेत्रों का अतिरिक्त समावेश एक बहुत ही अच्छा कदम है, जो विनिर्माण क्षेत्र को बढ़ावा देगा। चार राज्यों में चुनाव के दौर के बावजूद कोई फैंसी छूट या झूठा आश्वासन नहीं दिया गया है, जो सही मायने में सराहनीय है। आईसीएआई के डब्ल्यूआईआरसी की Nagpur शाखा के कोषाध्यक्ष सीए अक्षय गुल्हाने ने कहा कि ऐसा लग रहा है कि बजट 2022 में आम आदमी के लिए कुछ भी नहीं है, लेकिन परोक्ष रूप से इसमें हर क्षेत्र के लिए दरअसल बहुत कुछ है। इस बजट का मुख्य फोकस इंफ्रास्ट्रक्चर, कृषि, शिक्षा, स्वास्थ्य और रक्षा है। डाकघरों का डिजिटलीकरण, डाकघरों के व्यापक नेटवर्क को फिर से सक्रिय करना और उन्हें अर्थव्यवस्था से जोड़ना एक सराहनीय कदम है। डिजिटल अर्थव्यवस्था और फिनटेक को बढ़ावा देना प्रौद्योगिकी पर आधारित सक्षम विकास को दर्शाता है। यह हमारे देश को विश्व की अन्य प्रमुख अर्थव्यवस्था और विकसित देशों के साथ तालमेल बनाए रखने में एक बहुत मददगार कदम साबित होगा। डब्ल्यूआईआरसी के आरसीएम सीए अभिजीत केलकर ने कहा कि केंद्रीय बजट कुल मिलाकर एक संतुलित बजट लगता है। आर्थिक सर्वेक्षण के अनुमान मामूली है। बजट में स्टार्टअप और निजी संस्थाओं को बढ़ावा देने हेतु पर्याप्त निधि उपलब्ध कराना, रक्षा अनुसंधान एवं विकास बजट का 25 प्रतिशत अलग रखने का प्रस्ताव एक उत्कृष्ट एवं सराहनीय कदम है। कोरोना वायरस महामारी के बीच बजट में लिए गए कई महत्वपूर्ण एवं सकारात्मक निर्णय आत्मनिर्भर भारत के लक्ष्य को हासिल करने में देशवासियों के लिए मददगार साबित होगा। हालांकि कराधान अनुपालन के सरलीकरण के संबंध में प्रश्न अनुत्तरित रहे हैं, केलकर ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के एक मजबूत, सक्षम एवं आत्मनिर्भर भारत के सपने की शुरुआत को चिन्हित करते हुए संसद में केंद्रीय बजट प्रस्तुत किया। इस बजट में देश की अर्थव्यवस्था से जुड़े कई महत्वपूर्ण क्षेत्र जैसे कृषि, उद्योग, शिक्षा, रोजगार, प्रौद्योगिकी, अनुसंधान, स्पेस रिसर्च आदि के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण एवं सकारात्मक निर्णय लिए गए हैं, जो कि सराहनीय है।
देश हर क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनते हुए स्वतंत्रता के शताब्दी वर्ष के करीब पहुँच रहा है। मैं उम्मीद करता हूँ कि देश में आने वाले दिनों में गरीब, पिछड़े समुदाय, दलित, शोषित जनजातियाँ और मजदूरों को बाकी नागरिकों की तरह समान हक दिलाने हेतु केंद्र सरकार व्यवस्था और समाज में बदलाव लाने के प्रयास करेगी और संबंधित नीतियाँ अमल में लाएगी। इस आशय के विचार केंद्रीय बजट पर प्रतिक्रिया देते हुए एडवोकेट मेश्राम ने व्यक्त किए। महामेट्रो Nagpur के अंतर्गत Kasturchand park Sitabuldi interchange Khapri metro station और सीताबर्डी इंटरचेंज से लोकमान्य नगर मेट्रो स्टेशन के बीच मेट्रो ट्रेन 26.5 किलोमीटर रूट पर चल रही है और जल्द ही मेट्रो ट्रेन 13.5 किलोमीटर रूट पर चलने लगेगी। इसमें सीताबर्डी इंटरचेंज से प्रजापति नगर मेट्रो स्टेशन के बीच 8.5 किलोमीटर और कस्तूरचंद पार्क मेट्रो स्टेशन से ऑटोमोटिव चौक मेट्रो स्टेशन तक 5 किलोमीटर दूरी रहेगी। रीच टू के तहत जीरो माइल, कस्तूरचंद पार्क, गड्डी गोदाम चौक, कड़बी चौक, इंदौरा चौक, नारी रोड और ऑटोमोटिव चौक मेट्रो स्टेशन शामिल है। स्टेशन के बाई और दाई ओर लिफ्ट लगाई गई है। स्टेशन के कॉन्कोर्स क्षेत्र तक सड़क मार्ग से पहुँचा जा सकता है। कॉर्नर कॉर्स से प्लेटफॉर्म तक जाने के लिए दो समान लिफ्ट है। प्रत्येक लिफ्ट में तेरह यात्रियों की क्षमता है। लिफ्ट के अलावा सड़क से समवर्ती क्षेत्र के साथ साथ प्लेटफॉर्म तक जाने के लिए बाई और दाई ओर एस्केलेटर है। कॉन्कोर्स की ओर जाने वाली दो सीढ़ियाँ और कॉन्कोर्स से प्लेटफॉर्म तक जाने के लिए चार सीढ़ियाँ भी है। नारी रोड मेट्रो स्टेशन का कुल निर्माण क्षेत्र 4,836 वर्ग मीटर है। इस क्षेत्र में concourse, platform, left entrance and passage और राइट एंट्रेंस एंड पैसेज शामिल है। नारी रोड मेट्रो स्टेशन पर्यावरण के अनुकूल है। इस स्टेशन पर 5 किलोवाट क्षमता वाला बायोडाइजेस्टर लगाया गया है। समय के साथ इस माध्यम से उत्पन्न ऊर्जा के लिए स्टेशन की छत पर सोलर पैनल भी लगाए जाएँगे।
G H Raisoni college of commerce science and technology Nagpur के अलमनाई फोरम कार्य समिति 2021-22 का हाल ही में प्रतिष्ठापन समारोह आयोजित किया गया। इस समारोह के प्रमुख अतिथि के तौर पर महाविद्यालय के पूर्व विद्यार्थियों को आमंत्रित किया गया। रायसोनी बिजनेस स्कूल की संचालिका डॉक्टर आरती देशपांडे तथा प्राचार्य G H R C C S T doctor Jaswinder Kaur ने मान्यवरों का स्वागत किया। इस कार्यक्रम का आयोजन अलमनाई फोरम की संयोजिका प्रोफेसर अरुमिता पावा ने किया। कल्चरल फोरम प्रमुख प्रोफेसर माधुरी बरुआ ने विद्यार्थियों को संबोधित किया तथा कार्य सफलतापूर्वक संपन्न करने के लिए अध्यक्ष वैभवी टेकवानी तथा उपाध्यक्ष अभिषेक सिंह को बधाई दी। Dayanand Arya Kanya Mahavidyalaya Nagpur, B L Amlani college of commerce Mumbai, महिला अध्ययन और अनुसंधान केंद्र रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय जबलपुर तथा KPB Hinduja college commerce Mumbai के संयुक्त तत्वावधान में तीन दिवसीय क्षमता निर्माण कार्यक्रम के अंतर्गत संस्कृत भाषा पाठ्यक्रम का ऑनलाइन वेबिनार आयोजित किया गया। प्राचार्य डॉक्टर श्रद्धा अनिल कुमार ने स्वागत भाषण में कहा कि क्षमता विकास कार्यक्रम के अंतर्गत यह शॉर्ट टर्म कोर्स रखा गया है। इस पाठ्यक्रम से सभी छात्र छात्राएँ लाभान्वित होंगे। संस्कृत का बुनियादी ज्ञान हमें होना ही चाहिए। उन्होंने संस्कृत भाषा के महत्व पर प्रकाश डाला तथा यह कहा कि संस्कृत दरअसल देश की सभी भाषाओं की जननी है।
बीएल अमलानी कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर जितेंद्र अहिरकर तथा उनकी कॉलेज की टीम का तकनीकी सहयोग रहा। विशेष वक्ता हेमचंद चंदोला, पौड़ी गढ़वाल, उत्तराखंड से कार्यक्रम में जुड़े। वे संस्कृत व हिंदी के अध्यापक हैं और उत्तराखंड सरकार द्वारा संचालित एक कॉलेज में कार्यरत है। उन्होंने वेबिनार के पहले दिन संस्कृत भाषा के विस्तृत ऐतिहासिक, सांस्कृतिक, वैज्ञानिक स्वरूप को संक्षेप में समझाने का प्रयास किया। द्वितीय दिवस सत्र में उन्होंने तथा अन्य मान्यवरों ने संस्कृत भाषा के व्याकरण का परिचय दिया। तृतीय एवं अंतिम दिवस पर संस्कृत व्याकरण की कुछ और अवधारणाओं को समझाया गया। कार्यक्रम का संचालन अनीता शर्मा ने किया और डॉक्टर सुजाता साखरे ने मान्यवरों का आभार माना। कार्यक्रम को सफल बनाने हेतु सभी प्राध्यापिकाओं तथा छात्राओं का योगदान रहा। शताब्दी चौक के समीप पिछड़ी बस्ती टोली में सेवा बहुउद्देशीय संस्था द्वारा लड़कियों एवं बच्चियों के जीवन स्तर सुधारने के लिए अनुकरणीय प्रयास किए जा रहे हैं। यहाँ चल रही सिलाई कक्षाओं को कला मंच की पहल पर बैंक ऑफ इंडिया रेशिमबाग शाखा के पदाधिकारियों द्वारा सदिच्छा भेंट दी गई। साथ ही ठंड के मौसम के मद्देनजर बच्चियों को बैंक के सौजन्य से कंबल भी वितरित किए गए। आरंभ में कला मंच की ओर से नरेंद्र सतीजा ने बैंक प्रबंधक सुरेश सिरसीकर का शाल व पुष्पगुच्छ प्रदान कर सत्कार किया। संस्था के संदर्भ में खुशाल ढाक ने जानकारी देते हुए बताया कि यह विपरीत परिस्थितियों और आर्थिक कठिनाइयों से जूझते हुए जीवन यापन करने वाली बच्चियों को सिलाई का काम सिखाकर उन्हें आत्मनिर्भर बनाया जा रहा है। यह तथागत वाचनालय भी है, जिसका लाभ स्थानीय बच्चों को मिल रहा है। अपने संबोधन में सिरसीकर ने संस्था के कार्यों की सराहना करते हुए ऐसी नेक पहलों का आगे भी सहयोग करने का आश्वासन दिया। कार्यक्रम में अनूप मंगले, सोनम महल्ले एवं सोनल गुर्वे की उपस्थिति रही। GH Raisoni college of commerce science and technology द्वारा बीसीसीए सत्र एक, दो तथा तीन के विद्यार्थियों के लिए एक कार्यक्रम का आयोजन इन्फिनिटी क्लब में किया गया। इस कार्यक्रम के तहत विद्यार्थियों ने पावर पॉइंट प्रस्तुति तथा पोस्टर के माध्यम से अत्यंत महत्वपूर्ण सामाजिक संदेश दिए। इस कार्यक्रम के प्रमुख अतिथि के तौर पर यलामन चिली सॉफ्टवेयर के मानव संसाधन विभाग की अध्यक्षा डॉक्टर सपना जोशी को आमंत्रित किया गया था। इस कार्यक्रम की संयोजिका प्रोफेसर कल्याणी दुबे थी। रायसोनी बिजनेस स्कूल की संचालिका डॉक्टर आरती देशपांडे, प्राचार्य जसविंदर कौर, अधिष्ठाता प्रोफेसर माधुरी बरुआ तथा अन्य शिक्षक शिक्षिकाओं ने इस कार्यक्रम में प्रमुखता से उपस्थिति दर्ज कराई। कोविड प्रोटोकॉल के मद्देनजर रखते हुए यह कार्यक्रम ऑनलाइन आयोजित किया गया। भाजपा विनकर आघाड़ी की ओर से महापौर दयाशंकर तिवारी को ज्ञापन सौंपकर Nagpur शहर का पहला पांचपावली पुलिया की दुरुस्ती तथा डामरीकरण करवाने की मांग की गई। प्रतिनिधिमंडल के साथ हुई चर्चा में महापौर ने बताया कि इस पुलिया का डामरीकरण करना संभव नहीं, क्योंकि आने वाले पाँच महीने के भीतर इसे तोड़े जाने की संभावना है। दरअसल यह पुलिया जर्जर हो चुका है। शहर विनकर आघाड़ी के अध्यक्ष किशोर उमरेडकर ने कहा कि वाहन चालकों और पैदल चल रहे नागरिकों को पुलिया से गुजरते समय दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। पुलिया के ऊपर गड्ढों के कारण सड़क दुर्घटना होने की संभावना भी बढ़ रही है।
महापौर तिवारी ने पुलिया के गड्ढों का डामरीकरण करने का आश्वासन दिया और तुरंत संबंधित अधिकारियों को निर्देश जारी किए। महापौर के सकारात्मक निर्णय की भाजपा विनकर आघाड़ी के पदाधिकारियों ने सराहना की। इस प्रतिनिधिमंडल में भाजपा विनकर आघाड़ी महाराष्ट्र अध्यक्ष श्याम चांदेकर, भाजपा विनकर आघाड़ी विदर्भ प्रमुख गजानन खापरे, भाजपा विनकर आघाड़ी सहसंपर्क प्रमुख लक्ष्मण पाठराबे, भाजपा विनकर आघाड़ी के शहर उपाध्यक्ष जीतू मोहाड़ीकर, गणेश नागपुरे, ताराचंद खापेकर, गणेश रंभाड़, विजय पौनीकर, वासुदेव चिचघरे आदि भाजपा विनकर आघाड़ी के पदाधिकारियों एवं कार्यकर्ताओं का समावेश रहा। Nagpur में चिकित्सकों के खिलाफ लगातार बढ़ रहे मारपीट, गाली गलौज, धमकियों के मामले आए दिन देखने और सुनने को मिल रहे हैं। इन घटनाओं के विरोध में MSS medical service society of India Nagpur से जुड़े चिकित्सक सदस्यों ने जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपते हुए निवेदन किया कि पिछले दिनों मानकापुर में स्थित कुणाल हॉस्पिटल में हुई घटना के मद्देनजर जिला प्रशासन और पुलिस विभाग द्वारा अविलंब चिकित्सकों की सुरक्षा के लिए कदम उठाया जाना चाहिए। कुछ समय से शहर में चिकित्सकों के साथ मारपीट, गाली गलौज, धमकियों के मामलों में बढ़ोतरी हो रही है। हॉस्पिटलों में चिकित्सकों और स्टाफ पर आरोपियों द्वारा किए गए जुल्म का हम कठोर शब्दों में निंदा करते हैं। कुणाल हॉस्पिटल के चिकित्सकों और स्टाफ पर निराधार मनगढ़ंत आरोप लगाकर हॉस्पिटल प्रशासन को कलंकित और बदनाम करने का जानबूझकर प्रयास किया जा रहा है। इससे समाज, शहर और आसपास के क्षेत्र और राज्यों में हमारे चिकित्सकों की छवि धूमिल हो रही है। उपरोक्त हॉस्पिटल के चिकित्सक और स्टाफ रात दिन मरीजों की सेवा में बड़ी सावधानी से जुटे रहते हैं। अतः पिछले दिनों हुई घटना के मद्देनजर चिकित्सकों और स्टाफ की सुरक्षा के लिए प्रशासन को कठोर कदम उठाना चाहिए ताकि ऐसी घटनाओं की पुनरावृत्तियां न हो सके और चिकित्सक बेहतर तरीके से रोगियों की सेवा कर सके। प्रतिनिधिमंडल ने आरोपियों पर शीघ्र कठोर कार्रवाई की मांग की। मराठी और उड़िया भाषा में अंतर संबंध प्रगाढ़ है। दोनों भाषाएं संस्कृति की सशक्त वाहक है। यह विचार महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा के प्रतिकुलपति डॉक्टर चंद्रकांत रागीट ने व्यक्त किए। वे विश्वविद्यालय में एक भारत श्रेष्ठ भारत के अंतर्गत मराठी उड़िया अंतर्भाषीय संबंध विषय पर हिंदी विश्वविद्यालय एवं उड़ीसा केंद्रीय विश्वविद्यालय के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित ऑनलाइन विशिष्ट व्याख्यान की अध्यक्षता करते हुए उपस्थित मान्यवरों और छात्रों को संबोधित कर रहे थे। 31 जनवरी को आयोजित विशिष्ट व्याख्यान कार्यक्रम में जुड़े अतिथियों का स्वागत हिंदी विश्वविद्यालय के एक भारत श्रेष्ठ भारत के सह नोडल अधिकारी डॉक्टर सूर्य प्रकाश पांडे ने किया। इसके पश्चात उड़ीसा केंद्रीय विश्वविद्यालय के एक भारत श्रेष्ठ भारत के नोडल अधिकारी डॉक्टर सौरभ गुप्ता ने प्रास्ताविक भाषण में कहा कि स्वाधीनता आंदोलन में दोनों राज्यों के समाचार पत्रों की अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका रही। इसके तुलनात्मक अध्ययन करने की बहुत आवश्यकता है। उन्होंने संचार माध्यमों में दोनों राज्यों की भाषा, रथ यात्रा और महाराष्ट्र की वारी परंपरा आदि विशेषताओं के बारे में जानकारी साझा की और दोनों राज्यों की संस्कृति पर भी अपने विचार व्यक्त किए। वक्ता के रूप में हिंदी विश्वविद्यालय के शिक्षा विभाग के सहायक प्रोफेसर डॉक्टर भरत पंडा भी उपस्थित थे। डॉक्टर रागिट ने कहा कि महाराष्ट्र और उड़ीसा की आध्यात्मिक संस्कृति में काफ़ी समानताएं हैं। महाराष्ट्र में विट्ठल रुक्मिणी और उड़ीसा में भगवान जगन्नाथ श्रमिकों और सामान्य लोगों के प्रतिनिधि करने वाले भगवान है। Nagpur महानगर पालिका के पाँच साल के आम चुनाव हेतु मंगलवार को वार्ड ढांचे की घोषणा कर दी गई। Nagpur महानगर पालिका के चुनाव के लिए कुल एक सौ छप्पन सदस्यों के बावन वार्डों के नक्शों का मसौदा घोषित किया गया है। सभी बावन घोषित वार्डों में तीन तीन सदस्य है। सभी मॉडल वार्ड संरचना के नक्शे Nagpur महानगर पालिका की वेबसाइट पर उपलब्ध करा दिए गए हैं ताकि वार्ड संरचना को देखने के लिए नागरिकों की भीड़ एकत्रित न हो। इसके अलावा सिविल लाइन स्थित मनपा मुख्यालय व सभी जोनल कार्यालयों में वार्ड संरचना के मानचित्र भी प्रदर्शित किए गए हैं। वार्डों के गठन पर यदि कोई आपत्ति एवं सुझाव हो तो संबंधित व्यक्ति या संगठन को 14 फरवरी तक Nagpur महानगर पालिका निर्वाचन कार्यालय, सिविल लाइंस अथवा संबंधित जोनल कार्यालय में आवेदन जमा करना होगा। आपत्ति और सुझाव प्रस्तुत करने वाले नागरिकों को इस बारे में सुनवाई में भाग लेने के लिए अलग से सूचित किया जाएगा। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पाचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है।
तो Nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।